ठीक है तो कल हमने क्या क्या पढ़ लिया था? लॉन्गिट्यूड, लैटिट्यूड्स, टाइम जोन्स पढ़ लिया था, इंटरनेशनल डेट लाइन पढ़ ली थी। उसके बाद और कौन सा टॉपिक हुआ था? कुछ था रोटेशन, रेवोल्यूशन, ठीक है। तब उनका जो मेन, उनके कारण क्या क्या चीज़ें हो रही है, सोलेस्टिस और इक्विनॉक्स दो मेन होते हैं जो क्वेश्चन पूछा भी जाता है एग्जाम्स में, तो उनके बारे में पढ़ेंगे आज। सबसे पहला है सोलेस्टिस, ठीक है, क्या बोलते हैं उसको? संक्रांति, ठीक है। तो क्या होता है सोलेस्टिस? दो वर्ड होते हैं, इक्विनॉक्स और सोलेस्टिस। इक्विनॉक्स, इक्वी मतलब इक्वल, ठीक है, और सोलेस्टिस मतलब या मैक्सिमम बोल दो, इक्वल और मैक्सिमम। सोलेस्टिस का मतलब क्या हो गया? दो कंडीशन होंगी, या तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर या सदर्न हेमिस्फीयर। कल हमने देखा था कि या तो सन इक्वेटर से ऊपर जाएगा या फिर इक्वेटर से नीचे आएगा। तो वो कंडीशन देखते हैं भी, ऊपर जाता तो क्या आता है, नीचे आता है तो क्या कंडीशन होगी। सोलेस्टिस का मतलब क्या हो गया? आइदर द नॉर्दर्न या फिर southern hemisphere is tilted toward the sun. क्या देखा था? ये अपना क्या है? अर्थ है, ये क्या है? टिल्ट था, ठीक है। तो एक कंडीशन ये है जैसे इक्वेटर अपना, ठीक है, जो सन क्या है इधर से आएगा। अब ये क्या करेगा, जैसे ये इधर की साइड है अभी, तो ये क्या है, यहाँ पे इसकी सनलाइट पड़ रही है, तो एक टाइम ऐसा आएगा जब क्या होगा, सन क्या होगा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर होगा, और एक टाइम ऐसा आएगा जब वो क्या होगा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के ऊपर होगा। तो इन दोनों टाइम, इन दोनों कंडीशन में क्या होगी, जो सनलाइट होगी, जो सूर्य की किरणें होंगी, वो क्या होगी, मैक्सिमम होगी इन दोनों के ऊपर। और दो टाइम ऐसे आएँगे जब इक्विनॉक्स होगा। इक्विनॉक्स का मतलब हो गया इक्वल, इक्वल सनलाइट पड़ेगी, मतलब जो दिन और रात होते हैं वो क्या होंगे, इक्वल होंगे। अब वो डेट्स के बारे में पढ़ेंगे भी किस किस डेट में, किस किस मंथ में कौन कौन सी सिचुएशन होती है। तो सोलेस्टिस का मतलब क्या होगा, या तो वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में मैक्सिमम सनलाइट होगी उस टाइम पे, या फिर सदर्न हेमिस्फीयर में। सदर्न में क्या होगा अपना, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न होगा, और नॉर्दर्न में कौन सा होगा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर होगा। कैंसर की कितनी लैटिट्यूड थी, 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ, और कैप्रिकॉर्न की कितनी थी, 23 एंड हाफ डिग्री साउथ। सब बोलो, इतना हार्ड टॉपिक नहीं है, सिंपल सा टॉपिक है, साथ के साथ सबको याद हो जाएगा, ठीक है। तो receives the maximum intensity of sun rays throughout the year. तो ये दोनों क्या हो गए, सनलाइट सबसे ज़्यादा रिसीव करते हैं इन सिचुएशंस में। सोलिस्टिस या फिर shifting solar declination are a result of the earth 23 and half degree axial tilt, मतलब जो टिल्ट हो रखा है उसके कारण ये सोलिस्टिस होता है। अगर टिल्ट नहीं होता, कौन कौन से प्लेनेट थे जो कल देखे थे हमने जो टिल्ट नहीं है?
मरकुरी, वीनस और जुपिटर। अगर टिल्ट नहीं होगा तो सारे क्या होंगे उसमें? इक्विनॉक्स होंगे, कोई सोलिस्टिस कंडीशन बनेगी नहीं। तो इंडिया में क्या आ रहा है, सोलिस्टिस कंडीशन दो बार बनती है। किसके कारण? वो टिल्ट के कारण बन रही है। जितना ज़्यादा टिल्ट होगा उतना ज़्यादा सोलिस्टिस बनता जाएगा, उतना ऊपर की तरफ लैटिट्यूड की तरफ वो बढ़ता चला जाएगा। इंडिया में मैक्सिमम 23 एंड हाफ डिग्री तक सोलिस्टिस बनता है, क्योंकि सनलाइट परपेंडिकुलर क्या होगा या फिर ओवरहेड 23 एंड हाफ डिग्री तक ही पहुंचता है, उससे ऊपर नहीं जा पाता। उससे ऊपर क्या होता है, वो स्लेंट हाइट हो जाती है एक तरह, मतलब स्लेंट सनलाइट पड़ेगी आपको। फ्रॉम द नॉर्थ पोल, अब यहाँ पे रेफरेंस ले रहे हैं नॉर्थ पोल, क्योंकि नॉर्थ और साउथ का एक साथ बात नहीं कर सकते, तो पहले हम नॉर्थ पोल की बात करते हैं। The sun is always above the horizon, ठीक है, in the summer and below the horizon in the winter. मतलब क्या बोल रहा है कि जो सन होगा वो क्या होगा, समर, अपने यहाँ पे क्या होगी, गर्मी होगी, तो इसका मतलब क्या है, अपने सूरज क्या है, सिर के ऊपर है। और गर्मी कब पड़ती है, लगभग मई जून में ज़्यादा पड़ती है, तो इसका मतलब क्या, अपना सोलस्टिस कब होगा, जून के आसपास होगा। जून की कल हमने डेट देखी थी ट्वेंटी फर्स्ट जून, वो लॉन्गेस्ट डे होता है, ठीक है। वो उस दिन को क्या मनाया जाता है, इंटरनेशनल डे ऑफ योगा भी मनाया जाता है, ठीक है। तो वो डे भी देखते हैं। मतलब क्या होगा इसका मतलब कि the region experiences up to 24 hours of sunlight. ये डायग्राम से देखें, जैसे ये है, ये क्या है, अर्थ रिवोल्यूशन कर रहा है और साथ साथ क्या है, अपनी एक्सिस पे रोटेट भी हो रहा है। रोटेट किस डायरेक्शन में करता है, वेस्ट टू ईस्ट। तो सबसे पहली कंडीशन हम जून से स्टार्ट करते हैं। जैसे ये जून है, जून का महीना चल रहा है, ठीक है। अब जून में क्या है, ये सन है अपना, सन की रेज पड़ रही है इसके ऊपर, अर्थ के ऊपर, तो ये क्या है, ये टिल्ट है, ऐसे टिल्ट है, तो क्या है इसका जो ये, ये कौन सा है, और ये है बीच वाला इक्वेटर, और सबसे नीचे वाला है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। अब ये जो कैंसर है, क्योंकि कैंसर इसके क्या है ना, बिल्कुल सीधे डायरेक्शन में आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है, इसकी जो सनलाइट जो सीधी परपेंडिकुलर किसके ऊपर पड़ेंगी, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर। और ये हो गया कैप्रिकॉर्न, ये हो गया अपना साउथ पोल, और ये हो गया अपना नॉर्थ पोल। इसका मतलब क्या हो गया, नॉर्थ पोल के ऊपर सनलाइट पड़ रही है, दूर से दिख रहा होगा आपको लाइट, ठीक है। इधर की साइड क्या है, थोड़ा अंधेरा दिख रहा होगा। तो मतलब क्या है, 24 घंटे लगभग लगभग नॉर्थ पोल के ऊपर अंधेरा आता ही नहीं है, और साउथ पोल क्या होगा, पूरा अंधेरे में रहेगा, ठीक है। ये किसके कारण हो रहा है, अपना टिल्ट के कारण हो रहा है। और यही अगर ऑपोजिट हम देखेंगे, क्योंकि रिवॉल्व करके वो इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में आ गया, अब यहाँ पे आते आते क्या हो गया, इसका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न इसके बिल्कुल परपेंडिकुलर ही आ गया।
ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ये कैंसर और ये हो, ये इक्वेटर और ये हो गया अपना कैंसर। तो यहाँ पे आते आते क्या हो गया अपना ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन सनलाइट के बिल्कुल सामने आ गया। तो ये क्या हो गया अपना twenty second December. Twenty second दिसंबर को क्या हो जाएगा अपना, कौन सा एक सोलिस्टिस हो जाएगा, विंटर सोलिस्टिस, ठीक है। ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर डेट याद रखनी है। ट्वेंटी फर्स्ट जून को क्या हो जाएगा अपना, समर सोलिस्टिस हो जाएगा, ठीक है। मतलब क्या होगा, समर कौन से में हो जाएगी, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। ट्वेंटी फर्स्ट जून को क्या होगा, मतलब जून के मंथ में समर किसमें होगी अपनी, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। और इंडिया किसमें आता है अपना, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है, पूरा नॉर्दर्न में आता है। और साउदर्न में क्या होगी उस टाइम पे, ठंडी चल रही होंगी, ठीक है। और ऐसी अगर हम ऑपोजिट बात करें दिसंबर के मंथ में या विंटर्स में, तो क्या होगा अपने कैंसर यहाँ पे ऊपर चला गया, कैप्रिकॉन इसके सामने आ जाएगा। तो कैप्रिकॉन में क्या हो जाएगी उस टाइम पे, समर हो जाएगी। मतलब जैसे हम देखते होंगे क्रिकेट लगभग सभी देखते होंगे, ऑस्ट्रेलिया के टूर जब इंडिया जाती है तो वो जनरली क्या होता है ना, जनवरी फरवरी में जाती है, कभी नोटिस करना। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या होती है, ठंडी होती है उस टाइम पे, और ऑस्ट्रेलिया किसमें पड़ता है अपना, सदर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है। तो सदर्न में क्या होगी उस टाइम पे, गर्मी होती है। तब जनवरी फरवरी में यहाँ पे ठंडी होगी, तो ऑस्ट्रेलिया में क्या होगा, गर्मी का मौसम होता है, ठीक है। तो इसलिए वहाँ पे जो टूर होते हैं क्रिकेट के या कोई भी स्पोर्ट्स इवेंट कोई भी जाएगा तो उस टाइम पे क्या होता है ना, समर वेकेशन चल रहा होगा वहाँ पे, या समर सीजन चल रहा होगा उस टाइम पे उनका, ठीक है। तो ये क्या है, जैसे no sunlight on the south pole, winter in the southern hemisphere, मतलब साउथ पोल पे कोई सनलाइट नहीं होगी। तो ये तो हमने क्या देख ली, सोलेस्टिस की कंडीशन, ठीक है। इसी में अगर हम सारी चीज़ समझ लेंगे कि बाद में एक एक करके टर्म देख लेंगे। ये तो होगी अपनी सोलिस्टिस की कंडीशन। अब दो कंडीशन किसकी आएँगी, इक्विनॉक्स की, ठीक है। इक्विनॉक्स की डेट भी देखेंगे बाद में। इक्विनॉक्स का मतलब क्या था, इक्वल, इक्वल सनलाइट पड़ेगी दोनों के ऊपर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के भी ऊपर, ठीक है। कैसे पड़ेगी, क्योंकि ये जो टिल्ट है ये क्या है, ऐसे डायरेक्शन में, ये ना कि सन के इस डायरेक्शन में। अगर ये इस डायरेक्शन में होता तो इक्विनॉक्स क्या करते, इन दोनों जगह पे बनते, यहाँ पे क्या होते हैं, सोलिस्टिस बन जाते। अभी क्या है वो इसके इस डायरेक्शन में पड़ रहा है, तो यहाँ पे ये दोनों क्या करेंगे, इनके ऑपोजिट पड़ेंगे, और इस डायरेक्शन में क्या होंगे, ये दोनों सेम हो जाएँगे, ठीक है। समझ में आ रहा है कुछ? तो इस टाइम पे क्या होगा, ये पूरा जो सन है मतलब अर्थ है, ये क्या करेगा, सन के बिल्कुल सामने आ जाएगा। तो इसमें क्या हो जाएगा ना, टिल्ट का कोई वेरिएशन नहीं दिखेगा हमें, सिर्फ इस दो डायरेक्शन में दिखेगा, और इसमें और इसमें, मतलब मार्च के मंथ में और अपना सितंबर के मंथ में टिल्ट का कोई वेरिएशन नहीं दिखेगा। तो इसलिए यहाँ पे क्या होता है कि जो सनलाइट होती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे भी और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे भी क्या होगी, सनलाइट सेम होगी। तो इसलिए क्या होगा, वहाँ पे जो दिन और रात होते हैं, डेज होते हैं, डे या नाइट, वो क्या होंगे, इक्वल अमाउंट में होंगे। तो इसलिए बोलते हैं कि भाई दिसंबर में क्या होती है ना, रात बड़ी होती है। क्यों होती है? क्योंकि उस टाइम पे क्या होता है अपना, क्या होता है दिसंबर में, विंटर सोल्स्टिस होता है। इसलिए रात सबसे बड़ी कब होती है, 22 दिसंबर के करीब करीब होती है। और सबसे बड़ा दिन कब होता है, 21 जून को होता है, क्योंकि सबसे बड़ा दिन, क्योंकि सनलाइट सबसे ज़्यादा पड़ रही है उस टाइम पे, ठीक है। अगर यही हम इक्विनॉक्स की बात करेंगे, ये ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को क्या होता है अपना, इसको वर्नल इक्विनॉक्स भी बोल देते हैं या फिर स्प्रिंग इक्विनॉक्स भी बोल देते हैं। स्प्रिंग का मंथ कब आता है, स्प्रिंग या फिर ऑटम, क्या बोलते हैं इनको हिंदी में? स्प्रिंग्स को क्या बोलते हैं पहले तो ये बताओ, और ऑटम को पतझड़ तो जनरली नाम दे देते हैं, शरद ऋतु बोलते हैं, जिसको ऋतुओं की रानी भी बोला जाता है शरद ऋतु को, ठीक है। उनको पतझड़ नाम क्यों दिया? क्योंकि इस टाइम पे पत्ते क्या करते हैं, पेड़ क्या करते हैं, अपने पत्तों को गिरा देते हैं। तो कब आता है वो मंथ? बारिश का मौसम जैसे ही खत्म होगा और ठंडी आने से पहले, सितंबर से अक्टूबर के मंथ को क्या बोलते हैं हम, ऑटम सीजन या फिर शरद ऋतु या फिर पतझड़ का मौसम बोलते हैं, ठीक है। तो ये, ये अपना क्या है, ऑटम। कब आया? ट्वेंटी थर्ड सितंबर को। कौन सा हो गया अपना ऑटम इक्विनॉक्स, ठीक है। ये डेट याद रखनी है। स्प्रिंग इक्विनॉक्स कब हो रहा है, ऑटम इक्विनॉक्स कब हो रहा है, और स्प्रिंग इक्विनॉक्स कब था अपना, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को। तो ट्वेंटी फर्स्ट और ये ट्वेंटी थर्ड सितंबर, ठीक है। ये डेट कई बार एग्जाम में पूछता है कि भाई वर्नल इक्विनॉक्स में इसको नाम दे दिया गया है, या फिर इसको पूछ लिया जाए स्प्रिंग इक्विनॉक्स क्या होता है, ठीक है, कब आता है स्प्रिंग इक्विनॉक्स। तो मतलब स्प्रिंग इक्विनॉक्स मतलब स्प्रिंग के सीजन में जब डे और नाइट जब क्या होंगे, इक्वल होंगे, तो वो कब आएगी, 21 मार्च को, ठीक है। तो ये क्या याद रखना है हमने, स्प्रिंग इक्विनॉक्स कब होता है, उसके बाद ऑटम इक्विनॉक्स कब होता है, समर सोलिस्टिस कब आता है, विंटर सोलिस्टिस कब आता है। चारों पॉइंट क्लियर हो गए। अब दो कंडीशन आती है, <clears throat> एपीहीलियन और पेरिहीलियन, ठीक है। पूछा जाता है कई बार, पूछा भी गया है। पेरिहीलियन का मतलब होता है पी, पी मतलब पास, तो पेरिहीलियन का मतलब हो जाएगा पास। तो मतलब सूर्य मतलब अर्थ पृथ्वी जब सूर्य के सबसे नजदीक होगा उसको क्या बोलेंगे, पेरिहीलियन कंडीशन। और जब सबसे दूर होगा तो उसको क्या बोलेंगे, एपीहीलियन कंडीशन, ठीक है। इनकी डिस्टेंस होती है, ये एयू में दे रखी है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स में, हम माइल्स किलोमीटर में याद रखेंगे, ठीक है। वो देखते हैं अभी स्लाइड में 147.5 होती है इसकी पेरीहिलियन की मिलियंस किलोमीटर में, एपीहिलियन की भी देखेंगे, ठीक है। तो हमें सिर्फ यह याद करना है पेरीहिलियन क्या होता है, क्योंकि वहां पे क्या आते हैं टर्म्स का मीनिंग पूछ लेते हैं, ठीक है। डेफिनेशन दे देंगे तीन चार कि भी पेरीहिलियन क्या होता है, पेरीहिलियन कितना डिस्टेंस होता है पेरीहिलियन का, ठीक है, एपीहिलियन का कितना डिस्टेंस होता है। जब स्पीड होगी, अर्थ की स्पीड सबसे ज्यादा कब होगी, एपीहिलियन पे होगी या पेरीहिलियन पे होगी? स्पीड जो होगी अर्थ की रोटेशन की कब होगी सबसे ज्यादा? पेरीहिलियन पे, क्योंकि जितना पास में होगा उतना क्या करेगा, फोर्स जो अट्रैक्शन होगा वो ज्यादा काम करेगा, क्योंकि ये क्या है, सर्कुलर तो है नहीं, ये दिख रहा होगा आपको एक इलिप्टिकल है, ठीक है। तो क्या होगा, डिस्टेंस वेरी करता है। अगर ये सर्कुलर होता तो क्या होता, पूरा डिस्टेंस क्या होता, चारों तरफ सेम होता, ठीक है। तो एक एक करके देखते हैं। सोलिस्टिस हो गया था, नेक्स्ट आता है अपना इक्विनॉक्स। इक्विनॉक्स मतलब विष्णु, ठीक है। देर आर टू टाइम्स, साल में सिर्फ दो टाइम ऐसे आएंगी जब क्या होंगी, when the earth axis is tilted neither towards nor away from the sun. मतलब दो कंडीशन साल में ऐसी आएंगी जब क्या होगी कि अर्थ की जो एक्सिस है वो टिल्ट नहीं होगी, किसके कंपैरिजन में, सन के कंपैरिजन में, क्योंकि हम सन के रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि हमें सूर्य से लेना देना है। ये कब कौन की कंडीशन, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च देखा हमने, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को कौन सा इक्विनॉक्स था, पक्का स्प्रिंग इक्विनॉक्स, और ट्वेंटी थर्ड सितंबर को ऑटम इक्विनॉक्स हमने देख ही लिया। तो इन दोनों दिन क्या होगी, direct rays of the sun falls on the equator, ठीक है। जब इक्वेटर पे बराबर होंगी तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉर्न पे अपने आप ही बराबर चली जाएंगी, ठीक है। तो this result is nearly equal amount of daylight and darkness at all the latitudes, मतलब जो दिन और रात में जितना भी फर्क होगा हर लैटिट्यूड्स पे सेम होगा, ठीक है। ट्वेंटी थर्ड सितंबर में क्या होगा, ऑटम सीजन होंगे उस टाइम पे, ठीक है, शरद ऋतु बोल देते हैं हम। सीजन्स आफ्टर समर और before the beginning of the winter, ये हमने जनरली सारा समझ लिया है, इसको देख लेना पीपीटी में, सीजन्स कब कब क्या क्या आते हैं। पेरिहेलियन देख लिया हमने, एपीहेलियन देखना, इसमें क्या याद रखना हमने, पेरिहेलियन क्या होता है कि earth is closest to the sun, जब सूर्य के सबसे नजदीक पृथ्वी कब होता है उसको क्या बोलते हैं, पेरिहेलियन कंडीशन बोलते हैं। डेट क्या होती है, तीन जनवरी, ये डेट पूछी जाती है, पिछले दो हज़ार बीस में पूछी गई है, ठीक है। तीन जनवरी को क्या होती है कंडीशन अपनी, पेरिहेलियन कंडीशन होती है। कितना डिस्टेंस होता है, एक सौ पैंतालीस पॉइंट पाँच मिलियंस ऑफ किलोमीटर, ठीक है। एक मिलियंस में कितने लाख होते हैं? दस लाख होते हैं, ये याद रखना, ठीक है। एपीहिलियन क्या हो गया? जब क्या होगा, पृथ्वी सूर्य से सबसे दूरी डिस्टेंस पे होगा, ठीक है। कितना डिस्टेंस होगा, कब आएगा? चार जुलाई। तो हमें चार डेट याद रखनी है, सोलिस्टिस दोनों डेट्स, उसके बाद इक्विनिक्स, इक्विनिक्स वाले दोनों डेट्स, डेट्स हो गए, उसके बाद अपनी पेरीहिलियन और एपीहिलियन की दोनों डेट्स हो गया। अब पेरीहिलियन कब आई है? जनवरी में आई है, तीन जनवरी, और ये इसके बाद चार जुलाई हो गया, ठीक है। दोनों जे जैसे है, ठीक है, जनवरी और जुलाई। ये इसकी डिस्टेंस कितनी होती है? 152.5 मिलियंस किलोमीटर। कल सबने देखी होगी लगभग चंद्रयान थ्री की लैंडिंग, लाइव चल रही थी, अपने चैनल पे भी चलाई थी हमने, ठीक है। तो क्या क्या समझ में आया उससे? उससे ये देखो कि इंडिया का लेवल कितना बढ़ गया है स्पेस के उसमें, ठीक है। इससे तीन दिन पहले ही रशिया ने लॉन्चिंग की थी, मतलब रशिया की लैंडिंग होने वाली थी, ठीक है, तो वो फेल हो गई है, ठीक है। तो इंडिया की देखो कितना लेवल बढ़ चुका है टेक्नोलॉजी में, और इतना कंडीशन थी कि इतना उसको चेयरमैन जो था इस प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट का, इसरो का, तो वो कौन था, उसने ये बोला कि अगर सब कुछ फेल हो गया तो भी लैंड करेगा वो, इतना उसको कॉन्फिडेंस था अपने प्रोजेक्ट के ऊपर, ठीक है, और वही हुआ, ठीक है। तो मोदी जी कहाँ जा रखे थे इस टाइम पे? साउथ अफ्रीका में। क्या हो रही है साउथ अफ्रीका में? क्या हो रही है साउथ अफ्रीका में? ब्रिक्स, ब्रिक्स समिट, ठीक है। जब समिट के बारे में पढ़ेंगे अलग-अलग तो पढ़ेंगे, ठीक है। ब्रिक्स में कितने देश होते हैं? पांच देश होते हैं, ठीक है। तो ये सारी जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है, एससीओ, ब्रिक्स, बिम्स्टेक, सारे सबके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। Speed of the earth is fastest as perihelion. Perihelion पे क्या होगी स्पीड, किसकी होगी? अर्थ की सबसे तेज होगी, और एपीहिलियन पे सबसे कम होगी, ठीक है। उसके बाद आता है अपना उत्तरायण, ठीक है। नेक्स्ट आएगा दक्षिणायन, ठीक है। उत्तरायण का मतलब क्या होता है? जब सूर्य क्या करेगा, नॉर्थ की तरफ मूव करेगा, ठीक है। जैसे हम डायग्राम देखते हैं, ये अपना क्या है, इक्वेटर, ठीक है। ये हो गया अपना ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ये हो गया ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। ये था 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ, ये हो गया 23 एंड हाफ डिग्री साउथ, ये हो गया जीरो डिग्री इक्वेटर। अब ये क्या डेट होगी इस पे जब सूर्य होगा, इसके वार ऊपर सिर पे होगा, कौन सी कंडीशन होगी यहाँ पे बताओ? अभी हमने पढ़े हैं, जब सूर्य इसके ऊपर होगा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के ऊपर होगा, तो कंडीशन कौन सी होगी?
पेरिहेलियन एपीलियन तो है ही नहीं कुछ, वो सिर्फ डिस्टेंस की बात हो रही थी। हम यहाँ पे सूर्य की बात कर रहे हैं जब वहाँ पे सनलाइट पड़ रही है, ठीक है। या तो सोलिस्टिस होगा या इक्विनॉक्स होगा। इक्विनॉक्स कब होगा? जब सूर्य क्या होगा, इक्वेटर के ऊपर होगा, ठीक है। तो मतलब वो सिर्फ दो कंडीशन होगी जब इक्विनॉक्स होगा, वो दोनों किस पे होंगी, इक्वेटर पे होंगी, ठीक है। यहाँ पे कौन सी होंगी अपनी, सोलिस्टिस कंडीशन होती है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, सदर्न में क्या होता है, ठंडी होती है। अपने नॉर्थ की कंपैरिजन बात करें तो सदर्न में कब होगी, दिसंबर में होगी। और नॉर्दर्न में क्या होती है, अपने लिए गर्मी आती है, तो वो कब होगी, अपने जून में होती है। तो ये याद रखना, ये क्या हो गया अपना ट्वेंटी फर्स्ट जून में होगा, और ये कितना था, ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर, ठीक है। अब ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर पे जब यहाँ पे सूर्य आ गया, अब ये क्या करेगा, यहाँ से ऊपर मूव करने की कोशिश करेगा, ठीक है। यहाँ से ये ऊपर मूव करा, यहाँ पे आ गया जीरो पे। जीरो पे कौन सा मंथ आता है, कौन सा इक्विनॉक्स आता है? जब यहाँ से वापस मूव कर रहा है, क्योंकि दिसंबर से चला, दिसंबर के बाद कौन सा मंथ आएगा, मार्च आएगा। मार्च में कौन सा इक्विनॉक्स बन रहा था, स्प्रिंग बन रहा था, ऑटम बन रहा था, स्प्रिंग इक्विनॉक्स था। कौन सी डेट थी मार्च की, Twenty first March, twenty first March, twenty first March को यहाँ पे पहुँच गया इक्वेटर पे। अब उससे ये क्या करेगा, ऊपर मूव करने की कोशिश करेगा। तो जून तक क्या करेगा, ट्वेंटी फर्स्ट जून तक ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे पहुँच जाएगा। इस मूवमेंट को क्या बोलते हैं, उत्तरायण, क्योंकि ये क्या कर रहा है, यहाँ से वहाँ तक नॉर्थ की तरफ मूव कर रहा है। तो मतलब क्या हो गया, ट्वेंटी फर्स्ट जून और twenty second December, twenty second दिसंबर से क्या हो गया, उत्तरायण स्टार्ट हो जाता है, और ट्वेंटी फर्स्ट जून को उत्तरायण खत्म हो जाएगा। तो डेफिनेशन देखें क्या हो गया, छह महीने के लिए क्या होगा कि sun appears to be moving north. तो छह महीने के लिए हमें क्या दिखेगा, जो सूर्य है वो नॉर्थ की तरफ मूव कर रहा है, मतलब उत्तर की तरफ चल रहा है, ठीक है। उसके बाद the northward migration of the sun appears to begin from twenty second December को स्टार्ट करेगा। उसके बाद ख-, खत्म कब होगा अपना, ट्वेंटी फर्स्ट जून को, ठीक है। इस मूवमेंट को क्या बोल देंगे, उत्तरायण। और यही हम देखें ट्वेंटी फर्स्ट जून से जब वो नीचे आएगा उसको क्या बोल देंगे, दक्षिणायन, क्योंकि वो दक्षिण की तरफ मूव कर रहा है। तो दक्षिणायन कब स्टार्ट होगा, ट्वेंटी फर्स्ट जून को स्टार्ट होगा, और खत्म कब होगा, ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को। उसके बीच में एक इक्विनॉक्स पड़ेगा, कब आएगा वो इक्विनॉक्स, तेईस सितंबर को, ठीक है। तो ये दो डेट आ गई यहाँ पे, ट्वेंटी थ्री सितंबर, ठीक है। तो ये चार डेट याद रखनी है हमने। ट्वेंटी फर्स्ट जून को क्या हो रहा था अपना, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे कौन सा सोलिस्टिस बन रहा था, समर सोलिस्टिस बन रहा है। और ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को कौन सा बन रहा है अपना, विंटर सोलिस्टिस बन रहा है। और जब जीरो, जीरो डिग्री इक्वेटर के ऊपर सूर्य होगा तो क्या हो गए, इक्विनॉक्स कंडीशन होगी, क्योंकि यहाँ पे अगर ऊपर है तो यहाँ भी सनलाइट सेम होगी और यहाँ भी सनलाइट सेम होगी। तो क्या होगा, जब सूर्य, जब दिन और रात क्या होंगे, सेम होंगे। तो कौन सी डेट होंगी, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च और ट्वेंटी थर्ड सितंबर। तो ये चार डेट होगी। और एक थी पेरीहीलियन और एपीहीलियन। तो पेरीहीलियन का मतलब क्या था, पास में। तो सूर्य सबसे पास में पृथ्वी के कब होगा, कौन सी डेट थी, तीन जनवरी। और सबसे दूर कब होगा, क्या डेट थी, चार जुलाई। तीन और चार दोनों जैसे थे। और किलोमीटर कितने थे, सबसे पास में कितना था, 147.5 मिलियन किलोमीटर। और दूर का कितना था, ठीक है। तो ये देख लिया हमने, उत्तरायण हो गया। अब नेक्स्ट देखते हैं हम दक्षिणायन। ये हो गया अपना दक्षिणायन, ठीक है। हमने समझ सारा लिया वैसे भी। ट्वेंटी फर्स्ट जून से स्टार्ट होगा, छह महीने के लिए दिसंबर तक ये दक्षिणायन चलेगा। साउथवर्ड माइग्रेशन होगा, ये साउथ की तरफ मूव करेगा, ठीक है। तो ये वही लाइन है जो हमने समझा लिया सारा। ये इसमें डायग्राम से दिखा रखा है पूरा, ठीक है, समझ लेना इसको सारे को, सारा हमने पढ़ लिया वैसे भी। Affect of the earth motion, हमने देखा था स्टार्टिंग में दो मोशन होते हैं, कौन से कौन से, एक रेवोल्यूशन और एक रोटेशन। तो रेवोल्यूशन से और रोटेशन से क्या क्या अफेक्ट होता है अपने डे टू डे लाइफ में। रोटेशन से क्या होता है, डेज एंड नाइट्स, ठीक है। तो क्वेश्चन में आंसर में ऑप्शन दे देगा चार, भाई रोटेशन से क्या क्या फर्क पड़ता है। तो अपने क्या होती है, दिन और रात किसके किसकी वजह से होते हैं, अपने रोटेशन की वजह से होते हैं। और रेवोल्यूशन की वजह से क्या होते हैं, अपने सीजन्स होते हैं। जैसे अभी हमने देखा ये सोलिस्टिस क्या है, ये सारे सीजन्स है अपने, क्योंकि जब सूर्य और साउथ की तरफ मूव कर जाएगा तो नॉर्थ में क्या हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी, ठीक है। साउथ में कब मूव करेगा, साउथ में कब मूव करेगा, साउथ में किस टाइम पे मूव करेगा सूर्य, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न की तरफ कब जाएगा, जब अपने नॉर्थ में क्या होगा, गर्मियां हो, ठंडियां होंगी दिसंबर के टाइम पे। दिसंबर के टाइम में सूर्य कहाँ जाएगा, साउथ की तरफ चला जाता है, ठीक है।
रिप्रेजेंटेशन ये देख ही लिया हमने, ये सारा क्या था, सीजन्स का रिप्रेजेंटेशन था, ठीक है। तो ये अपना सोलिस्टिस का हो गया, ये दोनों, ये दोनों किसके हो गए अपने, इक्विनॉक्स की कंडीशन होगी। यहीं पे अपने पेरीहिलियन, एपीहिलियन दोनों कंडीशन देख ली, कितना कितना किलोमीटर था, कौन कौन सी डेट को बन रहा है। स्प्रिंग इक्विनॉक्स को क्या बोलते हैं, वर्नल इक्विनॉक्स भी बोला जाता है, ठीक है। ये था अपना इसका सारा टॉपिक्स। इसके बाद एक ब्रीफ देख लेते हैं कि जो अपने लॉन्गिट्यूड्स और लैटिट्यूड्स देखा था, क्वेश्चन क्या पूछा जाता है जनरली कि भी कौन सा सिटी इस लॉन्गिट्यूड और इस लैटिट्यूड के बीच में लगभग इसके आसपास पड़ रहा है, क्योंकि एक एक सिटी हर कोई याद नहीं कर सकता, ठीक है। तो हमें क्या है, सिर्फ आइडिया देखना है। इ-, इंडिया कहाँ से स्टार्ट हो रहा था, यहाँ से, कितना था इसका, कितना था इसका, 8 डिग्री पक्का 4, और ऊपर कितना था, 37 6, 37 डिग्री 6 लैटिट्यूड्स, ठीक है। ये अपना लैटिट्यूड्स की बात थी। उसके बाद यहाँ पे क्या थी अपनी लॉन्गिट्यूड्स की बात थी, ठीक है। तो ये एक आइडिया देखना है कि ऐसे ये जितनी भी लाइंस हैं ये सारी क्या हैं, लॉन्गिट्यूड्स हैं, और ये लाइन जितनी भी हैं ये क्या है अपनी लैटिट्यूड्स। अभी हम क्वेश्चन करेंगे 10-12 क्वेश्चन, उसमें इस डायग्राम का यूज करेंगे और इससे समझेंगे कि भाई क्या क्या डायग्राम हमें काम आ सकता है। भाई इस टॉपिक के ऊपर सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, ये सारे क्वेश्चन क्या है आ रखे हैं, मैंने नहीं बनाए, हम टेस्ट में बनाएँगे नए नए क्वेश्चन, ये सारे आए हुए हैं, तो आपको क्या है आइडिया लग जाएगा कि भी क्वेश्चन कैसे कैसे पूछ रहा है। Which of the following parallels to the latitude represented the Tropic of Capricorn? कितना सिंपल क्वेश्चन है। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न का कितना लैटिट्यूड होता है, 23 एंड हाफ डिग्री। नॉर्दर्न या फिर सदर्न कैप्रिकॉर्न का, ठीक है, ठीक है, डी आंसर हो गया। कैप्रिकॉर्न का क्या होता है, सदर्न हेमिस्फीयर में होता है, और कैंसर का कौन से हेमिस्फीयर में होता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होता है, ठीक है। और 66 एंड हाफ डिग्री का क्या होता है, क्या नाम बोलते हैं उसको, आर्कटिक सर्कल नॉर्दर्न में हो गया, और एंटार्क्टिक सर्कल अपना साउथ में हो गया। टॉरिड जोन कल पढ़ा था हमने, टॉरिड जोन कौन कौन से ट्रॉपिक्स के बीच में आता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में टॉरिड जोन आता है, और उसके ऊपर टेम्परेट जोन और उसके ऊपर अपना फ्रिजिड जोन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, Ganga Brahmaputra basin lies between कितना लैटिट्यूड्स, ऐसे क्वेश्चन देखो, इसका आंसर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। जनरली हम अभी देखेंगे डायग्राम से, बट जो ऑफिशियली दे दिया वही मानना पड़ेगा हमें। आंसर देखो इसका क्या दे रखा है, ऑफिशियल जो आंसर की बुक में है ये वाला दे रखा है 10 से 30 डिग्री, ठीक है। अब हम डायग्राम से देखेंगे किसका है, गंगा और ब्रह्मपुत्रा का। ये डायग्राम है, गंगा कहाँ से फ्लो कर रही थी, ये पूरी गंगा थी, ठीक है। ब्रह्मपुत्रा कहाँ से आ रही थी, ये ब्रह्मपुत्रा थी, ठीक है। तो इसका बेसिन कितना हो गया लगभग, ये मान के चले हम, ठीक है। तो ये किस किस के कितने लैटिट्यूड में आएगा, ये देखो यहाँ पे कितना हो रहा है लगभग 20, ठीक है। 20 से कुछ ना कुछ ऊपर ही रहेगा इसका बेसिन, क्योंकि साउथ में तो क्या आ गई अपनी पेनिनसुलर रिवर्स आ गई थी, ठीक है। अब ऊपर की तरफ कितना है, ये है 30, तो मैक्सिमम ऊपर हम 30 मान सकते हैं। तो कितना लैटिट्यूड के बीच में आ जाएगा, 20 से 30 के बीच में। ऑप्शन देखते हैं अब हम, ऑप्शन क्या दे रखा है, देखो 20 तो कहीं है ही नहीं नीचे की साइड, तो 20 से तो नीचे ही आ गया है। अब जैसे हम देखेंगे 16 और 36, पहला ऑप्शन देखते हैं 16 से 36, 16 कहाँ है यहाँ पे, ये वाला 16 है, ठीक है, और 36 कहाँ है, ये वाला। तो इतना बेसिन मान सकते हैं इसका? नहीं मान सकते, क्योंकि वो तो पूरा चाइना ही कवर कर दिया उसने, ठीक है। तो पहला ऑप्शन गलत। नेक्स्ट ऑप्शन क्या था अपना, 14 से लेके 34 तक। 14 क्या है अपना, ये वाला, हाँ 14 से लेके 34 था। 34 कहाँ पे अपना, ये वाला, ये वाला ऑप्शन देख के देखो, 14 कहाँ पे आ गया यहाँ पे, आंध्र प्रदेश, ठीक है, कवर ही कर लिया लगभग, ठीक है। और ऊपर क्या है, लगभग तिब्बत और चाइना भी कवर कर लिया, तो ये वाला ऑप्शन भी अपने लिए लगभग गलत है। नेक्स्ट ऑप्शन क्या है, 12 से 32 और 10 से 30। नेक्स्ट आता है अपना 12, ये नीचे जाता जा रहा है और ऊपर से नीचे आता जा रहा है, ठीक है, 12 से 32, ठीक है। अब इससे अगला ऑप्शन क्या था, 10 से 30। इसने क्या आंसर, आंसर मान लिया है, 30 को राइट मान लिया, उसके साथ क्या दे रखा है 10, क्योंकि 10 क्या पड़ रहा है, इंडिया में पड़ रहा है, इसलिए उसने आंसर राइट 30 से लेके 10 को कंसिडर कर लिया। नहीं तो इसका एक्चुअल आंसर कितना होना चाहिए, 30 से लेके 20 के बीच में होना चाहिए, ठीक है। अगर क्वेश्चन आए ऐसा तो ये तरीका है सॉल्व करने का, क्योंकि हमें बाहर वाली कंट्री को इंक्लूड नहीं करना, इंडिया को हम एक्स्ट्रा इंक्लूड कर सकते हैं। हम यहाँ पे अगर ऊपर तक 36 तक लेते, वो चाइना भी कंसिडर कर रहे हैं, जहाँ पे हमारी कोई भी रिवर का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। इंडिया में अगर एक्स्ट्रा ले लें हम, कोई दिक्कत नहीं होती, ठीक है, क्योंकि हम इंडिया का पार्ट को लेंगे कंसिडर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Which longitude has been selected as the standard meridian of India? कहाँ से गुजर रहा था ये? मिर्जापुर में। कितने स्टेट से पास हो रहा था? पाँच स्टेट से। कौन कौन से स्टेट थे? सबसे पहला कौन सा था? यूपी। नेक्स्ट कौन सा था? एमपी था पक्का। उसके बाद छत्तीसगढ़ के बाद, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद था ही नहीं कुछ, क्योंकि पाँच ही तो स्टेट से, ठीक है। और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कितने स्टेट से पास हो रहा था? आठ स्टेट से, तो वो आठों याद होना चाहिए आपको। ग्रीनविच मेरिडियन टाइम कितने कंट्रीज से पास हो रहा था? आठ कंट्रीज से, दोनों आठ आठ कंट्रीज थी, वो भी नाम याद होने चाहिए और स्टेट के भी नाम याद होने चाहिए। तो पाँच थे। कितना था अपना standard meridian time? 82 and half degree east था, वेस्ट था। ईस्ट ही सारे ऑप्शन दे रखे हैं, तो पहला ऑप्शन राइट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 90 degree east meridian does not pass through. ऐसे क्वेश्चन आते हैं जो दिमाग चकराएँगे आपको वहां पे। 90 डिग्री ईस्ट, पहले तो ये ध्यान करना है कि भाई 90 डिग्री ईस्ट कहाँ पे होगा। जब 82 डिग्री अपना कहाँ पे आ रहा है? यूपी में आ रहा है, तो 82 के बाद ही होगा 90। तो इसमें से कौन कौन से ऑप्शन हट सकते हैं? बांग्लादेश, भूटान, सिक्किम, मेघालय, कोई भी नहीं हटेगा लगभग, क्योंकि सारे क्या पढ़ रहे हैं उसके ईस्ट में पढ़ रहे हैं, ठीक है। पहला तरीका है। आज डायग्राम से देखते हैं, ये है डायग्राम, देखो अपना क्या पूछ रखा है, 90 डिग्री पूछा था ना, तो 82 डिग्री कहाँ पे अपना ये, ठीक है, ये यहां से कहां से पास कर रहा है अपना, ठीक है, यहां पे। अब 90 क्या करेगा, इसके ईस्ट में पड़ेगा। अगर ऑप्शन में दे, इधर की कोई भी सिटी अगर ऑप्शन में दे देता, वो हम उसको पहले ही निग्लेक्ट मार देते, मतलब उसको बाहर निकाल देते। ऑप्शन में क्या दे रखी है अपन को, सारी की सारी ईस्ट की सिटीज दे रखी है, ठीक है। अब पूछ रहा है हमसे 90, 90 कहाँ पे पहुंच गया, यहाँ पे। तो हमें ये आइडिया लेना है, एक बार ढंग से पाँच दस मिनट पंद्रह मिनट देखना है भाई कौन सा लैटिट्यूड या लॉन्गिट्यूड इंडिया में कहाँ कहाँ से पास हो रहा है। तो 90 डिग्री कहाँ से पास हो रहा है, सबसे पहले भूटान में एंटर हुआ, भूटान के बाद कहाँ पे एंटर हुआ, उसके बाद आसाम में एंटर हुआ, आसाम के बाद मेघालय के बिल्कुल बॉर्डर के पास चल रहा है, उसके बाद बांग्लादेश में एंटर हुआ। तो दो स्टेट से पास हो रहा है, कहाँ से, मेघालय और आसाम। तो भूटान से भी जा रहा है और बांग्लादेश से भी जा रहा है, ठीक है। क्वेश्चन क्या था अपना, 90 degree east meridian does not pass through. तो भूटान और बांग्लादेश से पास हो रहा है, तो ये ऑप्शन तो क्या हो गए, दोनों ठीक है। हमें बताना किससे पास नहीं हो रहा है। सिक्किम उसके क्या पड़ रही है, नॉर्थ में पड़ रही है। जब भूटान से पास हो गया तो सिक्किम से कैसे होगा, क्योंकि सिक्किम तो उसके वेस्ट में पड़ेगी। तो आंसर क्या हो गया अपना, सिक्किम हो गया। और मेघालय और आसाम से दोनों से पास हो रहा था। समझ के क्वेश्चन कैसे आ रहा है? तो इस तरीके से हमें क्या करनी है, थोड़ा पाँच दस मिनट क्या है ना उस मैप को देखना, भाई वो सिटी या लॉन्गिट्यूड है कौन सा कहाँ कहाँ से जा रहा है, क्योंकि एक एक चीज़ याद नहीं होंगी आपको कौन कौन सी सिटी से पास हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन आएगा इससे रिलेटेड, तो उसमें भी देखेंगे। India is located to the north of equator, prime meridian, tropic of Capricorn या फिर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो बताओ इसका आंसर क्या होगा? इंडिया कहाँ पे लाई कर रहा है? कैंसर के वहां पे, ठीक है, तो नॉर्थ ऑफ इक्वेटर हो जाएगा। अगर इक्वेटर ऑप्शन नहीं देता तो कैप्रिकॉर्न आंसर हो सकता था, ठीक है, क्योंकि कैप्रिकॉर्न की भी, भी तो नॉर्थ में ही है, बट आंसर हमने इक्वेटर दे दिया क्योंकि इक्वेटर तो और उससे ऊपर है, प्राइम मेरिडियन तो अलग ही चीज़ है, ठीक है। ये कल देखा था हमने, वन डिग्री लैटिट्यूड कितना किलोमीटर होता है, एक सौ ग्यारह किलोमीटर, ठीक है। और वन डिग्री लॉन्गिट्यूड कितना था, वन डिग्री लॉन्गिट्यूड कितना था, one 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 point three kilometre, ठीक है। तो लगभग लगभग सेम थे, ठीक है। एक और था, एक, एक डिग्री मूवमेंट कितने मिनट में कवर कर रहा हूं, चार मिनट में, ठीक है, ठीक है। इसके बाद इसको मल्टीप्लाई करते चले जाओ, हिसाब लगाते जाओ, बाकी कितना ही भी पूछ ले वो, हमें सिर्फ एक चीज़ याद रखनी है, एक डिग्री वो चार मिनट में होगा। अब वो चाहे आठ मिनट पूछ ले, चाहे हमसे पंद्रह, पंद्रह डिग्री पूछ ले, चाहे आठ डिग्री पूछ ले, उसको सीधा चार से मल्टीप्लाई करते चले जाओ, फिर वो हवर्स में चला जाएगा मिनट के बाद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, on the day of the year is the earth farthest from the sun. पहले तो इस क्वेश्चन का मतलब बताओ क्या है, ठीक है, मतलब सूर्य से पृथ्वी सबसे दूर कब होगी। दो कंडीशन देखी थी हमने, एक सबसे पास और सबसे दूर। सबसे पास वाले को क्या बोलेंगे, पेरिहीलियन, सबसे दूर वाले को क्या बोलेंगे, एपीहीलियन। तो पेरिहीलियन कब आया था, तीन जनवरी, ठीक है। और एपीहीलियन, एपीहीलियन मतलब सबसे दूर। यहां पे क्या पूछ रहा है, फारदेस्ट, मतलब सबसे दूर कंडीशन पूछ रहा है। क्या हो जाएगा अपना, चार जुलाई हो जाएगा, ठीक है। आगे समझ में क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन आ रखे हैं तो देखते जाओगे अभी कितने सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा है सीधा, ठीक है।
Eight line joining lines joining located at equal travel time, ठीक है, फ्रॉम द कॉमन सेंटर। पहले तो ये बताओ इस क्वेश्चन का मीनिंग है, बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है, काफी अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन का मीनिंग बताओ।
सर जो लाइन्स मैच होंगी वो ट्रैवल टाइम इक्वल दिखाएँगी लोकेशन से।
ये है एक सर्कल मान लिया हमने, ये एक पॉइंट मान लिया, ठीक है, रेफरेंस पॉइंट हमने ये मान लिया। अब इस पॉइंट से हम या तो यहाँ जाएँ या फिर यहाँ जाएँ, कहीं भी ट्रेवल करें हम चारों डायरेक्शन में, लगभग लगभग ट्रेवल टाइम क्या होगा, सेम होगा, क्योंकि क्या है, डिस्टेंस सेम है। अगर हमारी स्पीड सेम होगी तो ट्रेवल टाइम क्या होगा, सेम होगा। तो इस लाइन को क्या बोलते हैं ये पूछा गया इसमें। ये जो लाइन बनाई गई है, क्योंकि क्या है, सबके एक पॉइंट को ये ज्वाइन कर रहा है, जहाँ पे क्या वो एक पॉइंट से बराबर समय में पहुँच सकता है। जरूरी नहीं है कि बिल्कुल ही सर्कल हो, जिगजैग भी हो सकता है ये, ठीक है। अब जैसे नजफगढ़ है, नजफगढ़ से आधे घंटे में कहाँ कहाँ जा सकता है इंसान, बहादुरगढ़ चला जाएगा, बादली चला जाएगा, उधर की साइड। तो इन पॉइंट को अगर हम जोड़ देंगे तो वो क्या कहलाएगा, इसमें ये पूछा गया है, ठीक है। तो ये पता है ये टर्म्स क्या होती हैं,
यस
तो आंसर बताओ क्या होगा,
आइसोक्रोन होगा।
आइसोक्रोन होगा, पढ़ लिया होगा प्रीवियस ईयर में, ठीक है। आइसोक्रोन्स बोलते हैं इसको। अब देखते हैं हम आइसोहलाइन क्या होता है, आइसोबार्स क्या होते हैं, आइसोब्रंट्स क्या होते हैं, ठीक है। आइसोहलाइंस क्या होते हैं, आइसोहलाइंस क्या होते हैं बताओ। आइसोक्रोन्स तो पता चल गया तुम्हें क्योंकि आंसर पता था,
सर सेम टेम्परेचर को रिप्रेजेंट करती है वो लाइंस, जो लाइंस
नहीं अगली बार आइसोहलाइन पूछ लेगा, आइसोक्रोन्स तो याद हो गया बट अगली बार आइसोहलाइन पूछ लेगा, ठीक है। आइसोहलाइन का मतलब क्या हो गया, सिंपल सा याद रखना है, सलाइनिटी के बारे में बात कर रहा है, कितना खारापन है, ठीक है। ये कहाँ पे मेजरमेंट होगा, जनरली पानी में मेजर होगा, और पानी सबसे बड़ा कहाँ पे है अपना, ओशन में है सबसे ज्यादा। तो ओशन में जैसे ये अपना ओशन है, यहाँ पे एक पॉइंट ये हो गया, एक पॉइंट ये हो गया, इन दोनों पॉइंट पे क्या होगी, सलाइनिटी क्या होगी, सेम होगी। आइसो का मतलब जहाँ पे ये आइसो आ गया ना, मतलब इक्वल, आइसो का मतलब हो गया इक्वल, इक्वल जहाँ पे सलाइनिटी होगी उस लाइन को क्या बोलेंगे, आइसो हेलाइंस, ठीक है। आइसोक्रोन्स ये हो गया, आइसो हेलाइंस हो गया। अब नेक्स्ट पे जाते हैं, आइसो हेलाइन आ गया समझ में। नेक्स्ट आते हैं अपने आइसो बार्स। आइसो बार का मतलब क्या होता है,
सेम प्रेशर है।
एटॉमिक प्रेशर बार बार किसकी यूनिट होती है?
प्रेशर के
बैरोमीटर किसके बैरोमीटर किसके लिए काम आता है?
एटमॉस्फेरिक
प्रेशर के लिए काम आता है एटमॉस्फेरिक के लिए। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जहाँ पे सेम होगा, उसको क्या बोलेंगे? उस लाइन को आइसो बार बोलेंगे। और ऐसी अगर हम टेम्परेचर की बात करें तो क्या होगा?
आइसोथर्म
आइसोथर्म्स होगा। ठीक है? थर्म का मतलब क्या होगा? ये किससे बना? थर्मोमीटर से। ये किससे बना? बैरोमीटर से। बैरोमीटर से क्या नापते हैं हम? एटमॉस्फेरिक प्रेशर नापते हैं। और थर्मोमीटर से क्या नापते हैं हम? टेम्परेचर नापते हैं। तो आइसोथर्म्स क्या हो गया? जहाँ पे टेम्परेचर सेम होगा। उस लाइन को क्या बोलेंगे? आइसोथर्म। और आइसोबार किसको बोलेंगे? जहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर सेम होगा। नेक्स्ट आता है आइसोब्रंट्स। ये एक नई टर्म्स यूज़ की गई है। आइसोब्रंट्स का मतलब क्या होगा? जहाँ पे थंडरस्टॉर्म्स ज़्यादा आएँगे। थंडरस्टॉर्म्स को क्या बोलते हैं हिंदी में?
चक्रवात
ये एक तरह का तूफ़ान का नाम होता है, क्योंकि हर कंट्री में अलग अलग नाम ये लिया जाता है। कहीं पे इसको साइक्लोन्स बोलते हैं, ठीक है, कहीं पे टाइफून बोलते हैं, ठीक है, अलग अलग कंट्री में अलग अलग नाम दिया जाता है। कहीं पे हरिकेन्स बोल देते हैं, ठीक है। तो चक्रवात सिंपल सा समझ लो, चक्रवात भी हिंदी में जैसे बोल रहे हैं, ठीक है, साइक्लोन्स का अलग अलग नाम हो जाते हैं, ठीक है। विंड की वेलोसिटी क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है उस टाइम पे, तो वो क्या होते हैं, मानसून में विंड को साथ में लेके आती है, रेनफॉल को साथ में लेके आती है। आइसोब्रंट्स का मतलब क्या हो गया, जहाँ पे हरिकेन्स बार बार अब आ रहे हो, ठीक है, तो मतलब उस लाइन को, उस बेल्ट को क्या बोलेंगे, आइसोब्रंट्स बोलेंगे। जैसे क्या है, वॉल्केनिक जो लाइन है, रिंग ऑफ फायर बोलते हैं जिसको, जहाँ पे क्या है, बार बार ज्वालामुखी फटते रहते हैं। कहाँ पे ये अपना, कहाँ पे है, पैसिफिक ओशन में। कहाँ पे, कौन सी कंट्रीज के पास में है,
रशिया और अमेरिका के बीच में होता है।
यहाँ पे जैसे फिलीपींस की साइड नहीं आता, फिलीपींस की साइड, जापान की साइड, ठीक है, वो सारी कंट्रीज ऊपर से नीचे तक पड़ती हैं, ठीक है। उस पूरी लाइन को क्या बोलते हैं, रिंग ऑफ फायर बोलते हैं, क्योंकि वहाँ पे ज्वालामुखी फटते ही रहते हैं, तो आग जनरली दिखती रहती है। तो ये क्या हो गया, आइसो ब्रंट्स हो गया। तो चारों याद आ गए। आइसो हलाइन क्या होता है, आइसोक्रोन्स क्या होता है, आइसोबार्स क्या होते हैं, आइसो ब्रंट्स क्या होते हैं, और आइसो थर्म्स क्या होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, all parallel circles. Parallel circle किसको बोला गया था, लॉन्गिट्यूड्स को, क्योंकि लैटिट्यूड्स को, लॉन्गिट्यूड्स तो पैरेलल सर्कल थे ही नहीं, बस वो सिर्फ इक्वल थे, लैटिट्यूड्स इक्वल नहीं थे। ये क्या थे, पैरेलल थे सारे। जैसे हमने देखा था ये इक्वेटर, इसके ऊपर कैंसर, इसके ऊपर आर्कटिक वगैरह वगैरह ऊपर जाते जाते लैटिट्यूड चले गए। ये सारे क्या है, एक दूसरे के पैरेलल्स थे, ठीक है। तो इनको क्या बोलते थे अपने, parallels of latitude. Arctic circle ऊपर था, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर अलग था, एंटार्क्टिक सर्कल अलग था। इन तीनों सर्कल्स को क्या बोल दिया, पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड बोल दिया, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, when does the entire earth experiences equal days and equal nights. तो हमने कंडीशन पढ़ी थी, या तो दिन रात क्या होंगे, मैक्सिमम होंगे, बड़े होंगे, या फिर क्या होंगे, बराबर होंगे। तो बराबर कब होते, इक्विनॉक्स। इक्वल का मतलब इक्विनॉक्स और मैक्सिमम का मतलब क्या हो रहा था, सोलेस्टिस, ठीक है। तो सोलेस्टिस साल में दो बार हो रहे थे और दो ही बार क्या हो रहे थे, इक्विनॉक्स हो रहे थे। इक्विनॉक्स की डेट क्या क्या थी, 21 मार्च और 23 सितंबर। और सोलेस्टिस कब कब थे, समर सोलेस्टिस कब था, 21 जून, ठीक है, जिसको योगा डे भी बोला जाता है, इंटरनेशनल योगा डे, और 22 दिसंबर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, जब क्या होगा, entire earth experiences equal days and equal nights, क्या बोलेंगे इसको, डे ऑफ इक्विनॉक्स, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ गया। डे ऑफ समर सोलेस्टिस कब था अपना, समर सोलेस्टिस कब था, 21 जून को। और विंटर सोलेस्टिस कब था, 22 दिसंबर को। और ऑर्बिटर प्लेन तो वो तो अलग चीज़ है, वो तो कोई डेट नहीं है उसकी तो, ठीक है, जिस ऑर्बिट पे अर्थ रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जैसे वही लैटिट्यूड्स की बात कर ली यहाँ पे, जैसे हमने पहले क्या था 90 डिग्री लॉन्गिट्यूड से कहाँ कहाँ से पास कर रही है। अब उससे भी ज़्यादा डेप्थ में क्वेश्चन आ गया। ये क्या पूछा गया है कि नेम द स्टेट कैपिटल, ये सबकी कैपिटल है। दिसपुर किसकी कैपिटल है, आसाम की कैपिटल है। सारे स्टेट्स कैपिटल याद होने चाहिए, कौन कौन सा स्टेट किसको टच कर रहा है, कौन कौन सा नहीं कर रहा है, क्योंकि ये पूछा जाता है क्वेश्चन। कैपिटल्स, ईटानगर किसकी कैपिटल है, अरुणाचल प्रदेश। कैपिटल सबको याद नहीं है इसका मतलब। पटना किसकी है, बिहार की है। हैदराबाद किसकी है, हैदराबाद किसकी है, अभी वो वर्किंग कैपिटल दोनों की है, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की, क्योंकि अभी अमरावती क्या है ना, अंडर वर्किंग है, मतलब बन रही है, अंडर कंस्ट्रक्शन है, ठीक है। तो जब वो पूरी बन जाएगी उसके बाद आंध्र प्रदेश की क्या हो जाएगी, अमरावती हो जाएगी, ठीक है। तो ये देखते हैं हम कहाँ कहाँ से 530 मीटर सी से ऊपर, ये कोई मतलब नहीं इससे, ठीक है। हमें सिर्फ क्या देखना है, 93 डिग्री ईस्ट, ठीक है। Name the state capital located 530 metre above the sea level and 93 east, ये एंड आएगा यहाँ पे, ठीक है, and 93 degree east longitude and, अच्छा इन दोनों के बिटवीन की बात हो रही है पे, ठीक है। 93 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड और 27 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड। तो यहाँ पे देख रहे हैं, याद रखना 93 और 27, यहाँ पे 93 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड की बात हो रही है। 93 कहाँ पे था, ये 90 था, इसके बाद ये 92 आ गया, 93 का होगा यहाँ पे होगा, ठीक है। ये जाके एक बार मैप को ढंग से देखना, 93 इंडिया में एंटर का होगा, यहाँ पे होगा। तो ये जो पूरी लाइन है ये 93 की आ गई, ठीक है, हमने लाइन खींच दी, 93 लॉन्गिट्यूड की लाइन खींच दी। अब लैटिट्यूड कितना पूछा गया है, 27, 27 देखते हैं कहाँ पे है, बताओ कहाँ पे 27, ये क्या है 26, और ये ऊपर क्या है 28, 26 के बाद 28 आएगा ना ऊपर, तो ये वाली जो लाइन आएगी ये वाली क्या होगी, 27 की लाइन होगी लगभग। और ये हो गया डायग्राम। तो हमें क्या क्या देखना है इसमें, कौन सा पास कर रहा है, कैपिटल की बात चल रही थी, कौन सी थी, पटना, हैदराबाद, ईटानगर और दिसपुर। हैदराबाद नीचे आती है, आंसर से निकल गई। पटना कहाँ पे आती है, बिहार में, आंसर से निकल गई। दो बची, दिसपुर और ईटानगर, ठीक है। अब हमें ये याद होना चाहिए दिसपुर कहाँ पे आती है और ईटानगर कहाँ पे आती है, ठीक है। दिसपुर कहाँ पे आती है, जनरली आसाम के वेस्ट में आती है, ठीक है। इसी के नीचे मेघालय की शिलोंग आती है, ठीक है। तो ये याद रखना है, दिसपुर के नीचे ही अपनी शिलोंग आती है। तो यहाँ पे कौन सी आएगी अरुणाचल प्रदेश में, ईटानगर आती है, ठीक है। तो क्या हुआ, इससे क्या क्या पता चलना चाहिए था आपको, आपको ये आइडिया होना चाहिए था कि अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल लगभग कहाँ पे है और 93 लॉन्गिट्यूड कहाँ से पास होता है, ठीक है। क्वेश्चन आया हुआ है 2020 में, ठीक है। मैं फालतू के क्वेश्चन नहीं बना रखे, क्वेश्चन आए हुए हैं वही रिपीट करवा रहा हूँ, ठीक है। तो मतलब ये देखो कि कितना डेप्थ जा चुका है क्वेश्चन पूछने का तरीका, ठीक है। तो पढ़ोगे तभी क्वेश्चन होंगे ये। ऐसी एक और क्वेश्चन आएगा जो और ज़्यादा दिमाग लगाने वाला होगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। विच ऑफ़ द फॉलोइंग ठीक है has its latitude within one degree of that of New Delhi New Delhi की कितनी लैटिट्यूड है पहले हमें वो पता होना चाहिए। ऑप्शन देखो पहले तो क्या है। Amarnath cave city of Islamabad city of Dhaka या फिर माउंट एवरेस्ट ठीक है, याद रखना, Amarnath cave city of Islamabad city of Dhaka और माउंट एवरेस्ट। तो मैप को देखते हैं वापस। क्या पूछा गया है? लैटिट्यूड किसका? दिल्ली का सबसे पहले। उस लैटिट्यूड पे कौन सी सिटी पड़ती है? मतलब जो उसने चार ऑप्शन दिए। दिल्ली कहाँ पे? ये है। ठीक है? लैटिट्यूड कितना है इसका? लगभग लगभग 28 से 29 के बीच का है। ठीक है? तो इस लैटिट्यूड पे कौन कौन से पड़ते हैं? ठीक है? सबसे पहले कौन सा था? अमरनाथ केव। अमरनाथ केव कहाँ पे अपने? उत्तराखंड में। तो कैंसल। नेक्स्ट आता है सिटी ऑफ़ इस्लामाबाद। इस्लामाबाद अपने पाकिस्तान में है तो वो ऊपर नीचे पड़ती है, लगभग इस बेल्ट में तो नहीं पड़ती है। Cancel. City of Dhaka Dhaka यहाँ पे साउथ में आ गई, बांग्लादेश में। कैंसल। लास्ट बचा माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट कहाँ पे पड़ता है अपना? यहाँ पे पड़ता है, क्योंकि ये हो गया लगभग लगभग इसके लैटिट्यूड पे पड़ जाता है, विद इन वन डिग्री के अंदर अंदर पड़ जाता है। ठीक है, क्वेश्चन देखो कितने डेप्थ में पूछ रहा है। इसलिए क्या बोला गया है कि जो लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड वाला टॉपिक है और सोलर सिस्टम वाला टॉपिक है, इसमें क्वेश्चन कुछ भी बनाने लग गया आजकल, ठीक, क्योंकि इसकी लिमिट नहीं है। बाकी टॉपिक्स की लगभग लगभग कोई एक लिमिट है कि कॉन्सेप्ट समझ लिया आप क्वेश्चन कर सकते हो। इसमें ना तो कोई कॉन्सेप्ट है, जितनी डेप्थ में जाते जाओगे क्वेश्चन बनते जाएगा। अब सिटीज़ में देखो, कोई सी भी सिटी पूछ लेगा, ठीक है, लगभग आपको ये पता होना चाहिए कि ट्वेंटी एट स्टेट्स की कैपिटल कहाँ कहाँ पे है, कौन कौन सी स्टेट्स कहाँ पे है, कौन कौन से स्टेट से लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड कहाँ कहाँ क्रॉस कर रहा है, ठीक है। तो यही था, ठीक है, ये आपका टॉपिक खत्म हो गया है लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड्स वाला। क्वेश्चन देख लिया हमने जो पिछले दो साल में क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्योंकि अभी ज़्यादा क्वेश्चन पूछने लगे क्योंकि अब सेट्स ज़्यादा होने लग गए। पहले क्या होता था, एक ही एक ही पेपर बनता था तो एक दो क्वेश्चन आते थे। अब क्या है, जैसे बीस तीस पच्चीस तीस सेट बनने लग गए तो हर पेपर में एक एक दो दो क्वेश्चन जरूर पूछ देगा, ठीक है। ठीक है, कोई डाउट हो तो बताओ, ठीक है। तो अब तैयारी करना संडे के लिए।